स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं wah simple, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। जो भी जीडीएस में यानी ग्रामीण डाक सेवक में पोस्ट ऑफिस में जॉब के लिए इच्छुक हैं और दसवीं क्लास पास कर चुके हैं तो यहाँ पर उनके लिए सुनहरा मौका निकल कर आ रहा है। आपको बता दें पोस्ट ऑफिस में यहाँ पर जो पदों की संख्या रखी गई है तीस हज़ार इकतालीस है। तीस हज़ार इकतालीस पद पर यहाँ पर बहाली ली जा रही है। यहाँ पर सर्कल जो सर्कल है, सर्कल वाइज आपको यहाँ पर सीट यू आर में कितना है, ओबीसी में कितना है, एससी में कितना है, एसटी में कितना है, ईडब्ल्यूएस में कितना है, सब यहाँ पर बताया गया है। आप अपने स्टेट का यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी स्टेट से आप भरना चाहते हैं कि आपके स्टेट में यू आर के लिए, ओबीसी के लिए कितना कितना सीट रखा गया है। चलिए फटाफट से हम आपको बता रहे हैं, जो यहाँ पर पोस्ट है वो बीपीएम का है, जिसकी सैलरी आपको बारह हज़ार से लेकर उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी तक होगी। और दूसरा पोस्ट आपको abpm डाक सेवक का है, जिसकी सैलरी दस हज़ार से लेकर चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर तक यहाँ पर होगी। ठीक है, रजिस्ट्रेशन एंड सबमिट करने का जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो डेट रखा गया है वो तीन आठ दो हज़ार तेईस से चालू है, जो कि तेईस आठ दो हज़ार तेईस तक चलेगा। एडिट और करेक्शन के लिए आप चौबीस आठ दो हज़ार तेईस से छब्बीस आठ दो हज़ार तेईस तक अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, जो इसमें आ, आपको बताया गया है, जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ पर, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको मैट्रिकुलेशन रखा गया है, यानी मैट्रिक पास हैं आप तो इस फॉर्म को जो है अप्लाई कर सकते हैं। इस फॉर्म की खास बात यह है कि यहाँ पर आपको किसी भी तरह का एग्ज़ाम, किसी भी तरह का इंटरव्यू नहीं देना है, बल्कि आपके मेरिट पर आपका रिजल्ट यहाँ पर होगा कि आपका मैट्रिकुलेशन में कितना परसेंटेज आया है, उसके हिसाब से कट ऑफ जारी किया जाएगा और आपका यहाँ पर रिजल्ट आएगा। एज की बात करें तो यहाँ पर 18 साल से लेकर 40 साल तक रखा गया है। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कैटेगरी है यानी ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एससी एसटी के लिए एक्स्ट्रा यहाँ पर एज में छूट की बात कही गई है, एक्स्ट्रा एज रखा गया है। आगे आपको बता दें यहाँ पर जो रिजर्वेशन कैटेगरी के लिए है उनके लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस नोटिस दिया गया है और बीपीएम जो पोस्ट है यहाँ पर उसके लिए यहाँ पर आप ये सब पढ़ सकते हैं। मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो किस तरीके से अपने सर्कल से आप ऑनलाइन आवेदन देंगे और किस तरीके से आपको आवेदन देना है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप शुरू से लेकर अंत तक हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। ये GDS online इंगेजमेंट का ये ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी जो स्टेट्स हैं सभी स्टेट्स के नाम है। जैसे बिहार में हम क्लिक करेंगे तो बिहार में जितने भी यहाँ पर सर्कल्स हैं, जितने भी सर्कल्स हैं सभी सर्कल्स को यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। और अपना डिवीज़न यहाँ पर सेलेक्ट करके आप यहाँ पर व्यू पोस्ट पर क्लिक करके देख देख लीजिए। सबसे पहले कि आप जहाँ से अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ पर कौन कौन सा जो पोस्ट ऑफिस में है वहाँ पर कौन कौन सा वैकेंसी है और कौन सा सीट वहाँ पर सुरक्षित है। बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं, जैसे वो अपना डिवीज़न चेक कर लिए, चेक करने के बाद जो ऑफिस का नाम है वो भी चेक कर लिए और जो पोस्ट के लिए यहाँ पर बनना चाहते हैं यानी बीपीएम, abpm, ठीक है, वो सारा कुछ यहाँ पर है। लेकिन यहाँ पर जो आरक्षित रखा गया है जैसे यूआर है, अब यहाँ पर यूआर के लिए आरक्षित है ये, तो यूआर तो अनरिजर्व है, यहाँ पर कोई भी भर सकता है। लेकिन जो यहाँ पर एसटी और एससी है, ठीक है, अब ये इनको इनके लिए रिजर्व है। अब यहाँ पर यूआर वाले भर देंगे तो पहले एससी वाले को होगा ना भैया। तो इस तरीके से अपना देख ले वो कि कहाँ से वो अप्लाई करेंगे, ठीक है। यहाँ पर अपने जो कैटेगरी है वो यहाँ पर आप देख लें, ठीक है, बात को समझ पा रहे होंगे आप। चलिए अब ऑनलाइन की प्रक्रिया हम आपको बताते हैं किस तरीके से ऑनलाइन अप्लाई करना है। सबसे पहले आप स्टेप वन रजिस्ट्रेशन वाले बटन पर क्लिक करेंगे, यहीं पर आपको स्टेप वन में रजिस्ट्रेशन बटन मिल जाएगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन पहले कर लिया है तो आप फॉरगेट रजिस्ट्रेशन बटन पर क्लिक करके अपने पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हैं। तो चलिए रजिस्ट्रेशन पर हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर देना है, यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर देना है और वैलिडेट मोबाइल नंबर पर क्लिक करके ओटीपी डाल करके अपने मोबाइल को वेरीफाई कर लेना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर सेकंड वाले में ईमेल आईडी देना है और वैलिडेट ईमेल पे क्लिक करके अपने ईमेल को वेरीफाई कर लेना है। देन थर्ड कॉलम में यहाँ पर आपको अप्लीकेंट का नाम देना है एज पर सेकेंडरी स्कूल, यानी मैट्रिक के सर्टिफिकेट में जो भी आपका नाम है वो यहाँ पर आपको देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फादर का नाम पूछा गया है, तो जो मैट्रिकुलेशन में आपके फादर का नाम है वो आपको यहाँ पर देना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ पूछा गया है, ठीक है। देन उसके बाद आपका जेंडर यहाँ पर पूछा गया है। आ, उसके बाद यहाँ पर आपसे कम्युनिटी पूछ रहा है कि आप किस कम्युनिटी से आते हैं, U R, U R, E W S और ओ बी सी और यहाँ पर एस टी एस सी के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि circle in which secondary school passed, यहाँ पर आपसे सर्कल अप्लाई करने के लिए पूछ रहा है। अभी आपसे पूछ रहा है कि आपने किस स्टेट से मैट्रिक का एग्जाम पास किया है। बहुत सारे लोग, जैसे मैं ही बिहार में हूँ, लेकिन मैंने जो बोर्ड का एग्जाम है, मैट्रिक जो एग्जाम दिया है वो झारखंड से दिया है, तो मैं यहाँ पर झारखंड चूज़ करूँगा, ठीक है। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चूज़ कर लीजिएगा कि आप बोर्ड का एग्जाम कहाँ से दिए हैं, ठीक है। उसके बाद years of passing secondary school है, किस ईयर्स में आपने मैट्रिकुलेशन की जो है एग्जामिनेशन पास किया है वो आपको यहाँ पर देना है। देन उसके बाद यहाँ पर ये जो कैप्चा आपको दिख रहा है, इस कैप्चा को फिल करके सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है। चलिए एक बार सारा फॉर्म को फिल कर लेते हैं, देन उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं। अब आपको मैं सारा कुछ यहाँ पर बता देता हूँ, भर के नहीं बताता हूँ, चूँकि यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स जैसे ही यूट्यूब को मालूम चलता है वो स्ट्राइक दे देता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी दिक्कत आए आप पूछ लीजिएगा नीचे। चलिए हम फॉर्म को फिल करके सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं। एक बार रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद आप स्टेप टू में जाएंगे और अप्लाई बटन पर क्लिक करेंगे।
तो जैसे ही अप्लाई बटन पर आप क्लिक करेंगे, आपके सामने जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा शो होगा। आ, मैं यहाँ एडवांस पे क्लिक करता हूँ चूँकि मेरा जो सिस्टम है वो सिक्योर है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देना है, उसके बाद यहाँ पर सर्कल चूज करना है। सर्कल, ये सर्कल जो आपसे पूछ रहा है जिस सर्कल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आप जरूरी नहीं कि बिहार के हो तो बिहार सर्कल से ही अप्लाई करो, आप कहीं से भी कोई से सर्कल से अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन शर्त ये है कि जिस सर्कल से भी आप अप्लाई कर रहे हो उस स्टेट का आपको वहाँ की लो, लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। जैसे आप अब गुजरात का कर दोगे तो गुजराती आपको आनी चाहिए, ठीक है। आप तमिलनाडु का कर दोगे तो तमिलनाडु आपको आनी चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बिहारी चूज़ करता हूँ भैया, मैं बिहार से क्लिक यहाँ पर करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अब आप लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, ठीक है। तो यहाँ पर अपना डोर, हाउस, अपार्टमेंट नंबर जो भी आपका होगा वो देंगे। यहाँ पर अपना स्ट्रीट और यहाँ पर अपना सिटी विलेज, यहाँ पर अपना पंचायत, मंडल, डिस्ट्रिक्ट यानी आपका ज़िला, यहाँ पर अपना पिन कोड, परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस दोनों आपका अगर सेम है तो इस पर क्लिक करेंगे। एड्रेस डालने के बाद यहाँ पर आपका क्वालिफिकेशन डिटेल्स पूछ रहा है कि ईयर्स ऑफ पासिंग, पासिंग जो सेकेंडरी आपका स्कूल है वो कौन से बोर्ड से है, तो अपना बोर्ड यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। बोर्ड सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट रिजल्ट्स टाइप मार्क्स आपका आ जाएगा, यहाँ पर मार्क्स या फिर परसेंट आप उसके हिसाब से अपने सेलेक्ट कर लें। अब यहाँ पर आपको जो ऑप्शन देखने को मिलेगा वो मैं आपको बता दूं। यहाँ पर अब सभी जो सब्जेक्ट है उसका यहाँ पर आपको मार्क्स डालना है। जैसे इंग्लिश में आपने कितना परसेंटेज लाया, उसके बाद इंग्लिश के अलावा जो भी आपका सब्जेक्ट था वो यहाँ से आप चूज कर लेंगे, उसमें आपने कितना लाया, ठीक है। मैथमेटिक्स में आपने कितना लाया, हिस्ट्री में आपने कितना लाया, उसके बाद यहाँ पर अपने हिसाब से सब्जेक्ट सेलेक्ट कर ले, जो सभी आपका सब्जेक्ट था उस सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद सबका यहाँ पर नंबर डालने के बाद सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपसे पूछ रहा है सर्कल अप्लाई फॉर बिहार, यानी बिहार सर्कल तो हमने चूज कर दिया, लेकिन इतने बड़े बिहार में कौन से डिवीजन के लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर आपका बिहार में जितने भी जिले हैं सब जिले का यहाँ पर डिवीजन आ जाएगा। तो हमने यहाँ पर गया सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए यहाँ पर गया में यहाँ पर देखिए you are, B P M और यहाँ पर ए बी पी एम के you are, तो you are या ई डब्ल्यू एस या फिर एस सी एस टी, आप यहाँ पर देख लें कि आपका कौन सा जगह सुरक्षित है, कौन सा सीट आपका सेफ है, तो वहीं भरे। अनरिजर्व में तो कोई भी भर सकता है, लेकिन ई डब्ल्यू एस वाले में O B C, E W S वाले में ओ बी सी और या फिर एस टी में ओ, एस टी में you are, S C में you are मत भरें, ठीक है। अपने अकॉर्डिंग यहाँ से देख लें कि आपका कौन सा सीट सुरक्षित है, प्रेफरेंस दे दें, ठीक है। जैसे हम यहाँ पर इसको एक देना चाहते हैं, इसको हम दो नहीं देना चाहते हैं, हम इसको दो देना चाहते हैं, ठीक है, इसको दो देना चाहते हैं। उसके बाद हम इसको तीन देना चाहते हैं। तो इस तरीके से आप जो अपना प्रेफरेंस है वो आप दे सकते हैं यहाँ से। चलिए बारी बारी से हम दे देते हैं, देन उसके बाद हम आगे की प्रक्रिया आपको बताते हैं।
आप जितना प्रेफरेंस चाहते हैं उतना चूज़ कर लीजिए, ठीक है, कहीं छोड़िए मत। आपको जहाँ भी आपको लग रहा है कि हाँ हमको ये सेलेक्ट करना है, ठीक है, जैसे यू आर में जितने भी आपका जो दिख रहा है, ठीक है, वो सबको सेलेक्ट कर लीजिए। बाद में आपको लगता है कि और भी हमें देना है तो वो भी दे सकते हैं आप, ठीक है, जो प्रेफरेंस है वो आप दे सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। हाँ, अगर एस टी है तो पहले एस टी वाले में अपने परफॉर्मेंस दे दीजिए आप, जहाँ भी आपको सूटेबल लगे, जो सा जगह आपका नज़दीक हो या फिर जहाँ पर आपको सुरक्षित लगता है आप दे दीजिए अपने हिसाब से। अब यहाँ पर क्लिक आई हैव डिक्लेयर दैट्स, इस पर क्लिक करके आपको सेव एंड प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको मैक पेमेंट सौ रुपये का करना है। मैक पेमेंट पर क्लिक करके अपना पेमेंट कर लेंगे और इस तरीके से आप फाइनल सबमिट करेंगे। मैं यहाँ पर फाइनल सबमिट नहीं कर रहा हूँ चूँकि मैं डेमो पर्पज से आपको बताया हूँ। अब आप अगर चाहें वापस से इसको अपना स्टेटस स्थिति को चेक करना तो आप यहाँ पर आकर के अपने एप्लीकेशन स्टेटस को चेक कर सकते हैं। उम्मीद है जीडीएस ऑनलाइन एंगेजमेंट जो यहाँ पर अप्लाई है वो आपको समझ में आ गया होगा। किसी भी तरह का दिक्कत या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।